नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने समझाया था कि 15843 के ऊपर जैसे ही NIFTY आए तो आपने NIFTY कॉल बाय करनी है, तो हमने की और सुबह ही हमें बड़ी अर्ली हमें 15870 मिला। और उसके बाद मैंने एक चीज़ समझाई थी कि 15870 से 15880 एक बड़ा ही खतरनाक एरिया है, यहाँ से दूर रहना। और वही हुआ, उस एरिया में आते ही एक एकदम से एक साथ ही बहुत भारी गिरावट आई। और जो NIFTY BABA चैनल के दर्शक हैं, मुझे उम्मीद है उनमें से कोई भी ट्रैप नहीं हुआ होगा। और जो हमारे दर्शक हैं उन्हें पता होता है कि हमने कहाँ ट्रैप नहीं होना, हमने कहाँ नहीं फंसना। तो जो दर्शक नए आए हैं वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं और नीचे फ्री टेलीग्राम चैनल के लिंक दिया है उसे ज़रूर क्लिक करें ताकि आप वहां पर हमारी कमेंट्री जान सके कि कैसे NIFTY आज खुलेगी, कैसे मार्केट खुलेगी। हम सुबह सुबह बताते हैं सात बजे के आसपास। और इसके अलावा डीमैट अकाउंट के कुछ लिंक दिए हैं, उनमें से किसी में भी आप अपना डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह से देखिए 15843 से 15870 हमें एक बार नहीं बल्कि दो बार मिला और दोनों बार हमें अच्छी 30 पॉइंट, 30 पॉइंट, 60 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। और उसके बाद मैंने कहा था कि जैसे ही 15880 क्रॉस होगा तो उसके बाद एक ब्रेकआउट आएगा जो 15900 की ओर लेकर जाएगा, और वो लेकर गया। और आपने नोट किया होगा कि 15880 के बाद एकदम से भागी NIFTY और सीधा 20 पॉइंट का प्रॉफिट हमें उसमें हुआ। तो इस तरह से हमें 80 पॉइंट का प्रॉफिट NIFTY से हुआ। और उसी तरह bank NIFTY, bank NIFTY मैंने कहा था कि 135027 के ऊपर ही bank NIFTY को बाय करना है और वहाँ पे आई, हमने बाय किया और ऊपर हमें टारगेट मिला पैंतीस जीरो अठासी, मतलब 90 पॉइंट हमें यहाँ पे प्रॉफिट मिला। और उसके बाद bank NIFTY फिर नीचे से डाउन हुई। तो अब हम आगे बताएंगे, पहले स्टॉक्स के बारे में बता दें कि बैंक की, कि स्टॉक्स में क्या-क्या हुआ। आज हमने तीन स्टॉक्स दिए थे आज के लिए। सबसे पहला था टेक महिंद्रा, इसने डबल वन टू थ्री, हमने इसे डबल वन थ्री सेवन पे लिया और हमारा स्टॉप लॉस तो हिट नहीं हुआ और डबल वन टू नाइन के आसपास ही रहा। तो इस तरह से अगर हम देखें तो इसमें से हमें एट पॉइंट का लॉस इंट्राडे में, तो ऐसा तो नहीं हिट हुआ। अगर किसी के पास है तो होल्ड कर सकता है, क्योंकि जो टारगेट मैंने बताया वो लगेंगे। जैसे मैंने भारती एयरटेल या और भी कई गुजरात गैस जो भी स्टॉक दिए हैं उन सब में टारगेट लगते हैं। इसमें भी आप डबल वन टू थ्री का स्टॉप लॉस रखिए, डरने की बात नहीं है। और कल या सो मंडे या ट्यूसडे को ये इसमें अच्छा मोमेंटम आ जाएगा।
तो उसके बाद आगे बढ़ते हैं भारती एयरटेल। भारती एयरटेल ने आज अच्छी जंप दी, 544 पे हमने इसे लिया और ये तकरीबन हमें मिला 557 का टारगेट। तो इस तरह से 30 पॉइंट का प्रॉफिट हमें इससे हुआ। टोरेंट फार्मा, टोरेंट फार्मा को भी हमने 3012 पे लिया और हमें 3057 मिला, 40 पॉइंट का यहाँ हुआ। तो इस तरह 60-70 पॉइंट का प्रॉफिट हमें तीनों स्टॉक से हुआ। कल के लिए जो स्टॉक लेकर आए हैं आपके लिए मंडे के लिए, तो वो है सबसे पहले इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस। तो इसको आपने बाय करना है। ये एक इसमें वी शेप रिकवरी आ रही है, तो ये एक साइन है कि अब ये यहाँ से 284 के ऊपर ब्रेकआउट देगा। अगर 264 तक कोई डिप आता है, क्योंकि यहाँ पे 20 डैम है, तो यहाँ से पूरी सपोर्ट मिलेगी 268 के पास, तो आपने इसे बाय करना है। स्टॉप लॉस रखना है 253 का, जहाँ पे 50 डैम है, और ऊपर की ओर हमें टारगेट 300 तक के मिल सकते हैं। उसके पहले जो छोटे-छोटे रेजिस्टेंस है वो आप नोट कर सकते हैं। और इसके अलावा मैं एक, एक चीज़ और बता दूं, अगर 284 के ऊपर ही खुल जाए तो फिर तो बहुत ज़रूरी बाय करना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसमें बहुत अच्छा ब्रेकआउट आ जाएगा 285 के ऊपर, तो इसीलिए ये मैंने इसे सिलेक्ट किया है। दूसरा जो स्टॉक है टाटा कंज्यूमर। टाटा कंज्यूमर देखिए, ये देखिए टाटा कंज्यूमर में आज इसने 20 डेमा से सपोर्ट लेके ऊपर ट्रिपल सेवन तक बिल्कुल एग्जैक्ट अगर देखा जाए तो इसने जो लेवल था वहाँ पे रुक गया। तो ट्रिपल सेवन ये कौन सा एरिया है, ये क्या है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए स्क्रिप्ट करके कि यहाँ पे ये देखिए, ये लाइन लगाना मैं भूल गया। ये देखिए यहाँ से अगर ये लाइन खींची जाए, जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए ये अब इस एरिया में आया है दोबारा से, और ऊपर की ओर जो एरिया इसका चल रहा है ये वाला है, ये ये कुछ इस तरह से इसका एंगल बन रहा है। तो अब ये अगर ट्रिपल सेवन को इसने क्रॉस किया तो ये इस एरिया के पास seven eighty four, seven eighty six तक हम ये जरूर टारगेट को हिट करेगा। और अगर इसने 786 को क्रॉस कर लिया, ये देखिए ये वाला जो लेवल है, अगर 786 को इसने क्रॉस कर दिया इस लेवल को, जो इस, जिसने पहले जो पिछला हाई लगाया है, तो अगर उसको ब्रेक कर दिया तो ये 798 हमें आराम से मिलेगा। इसका जो आपने स्टॉप लॉस लगाना है वो लगाना है 765। क्यों? क्योंकि सेवन, सेवन सिक्सटी फोर लगाई है, क्योंकि सेवन सिक्सटी फोर पर इसका ट्वेंटी डैम है, तो ट्वेंटी डैमा तक डिप लगा सकता है फिर से। पर अगर ये इसके ऊपर बना रहा 772 के ऊपर, तो ये ज़रूर इस चीज़ को रिस्पेक्ट करेगा कि जब भी ये यहाँ से स्टार्ट होता है तो यहाँ पे ख़त्म होता है। अब भी ये यहाँ से स्टार्ट होगा तो यहाँ पे ख़त्म होगा। तो अब हम आगे बढ़ते हैं मैकडॉवल।
मैकडोवल ने चार्ट पे बहुत अच्छा ब्रेकआउट देने वाला है। ये अभी ब्रेकआउट मूवमेंट तो आज ही दिया था, फिर वापस उसमें बिकवाली आ गई। तो 683 के ऊपर ही हमने इसे बाय करना है, क्योंकि ये पिछला जो इसका हाई था वो 683 था और 683 के ऊपर जाते ही इसने ये बहुत बड़ा ब्रेकआउट देगा और 697 तक ये जाएगा। 680 तक का कोई भी डिप हमने बाय कीजिए, 673 का स्टॉप लॉस रखिए और ऊपर के जो टारगेट है वो आप ये स्क्रीनशॉट आप खींच सकते हैं, 683, 688, 691 और 697। तो अब हम आते हैं bank NIFTY में। देखिए आपने आज क्या देखा कि सारा दिन मार्केट ऊपर नीचे होती रही। क्यों? ये चीज़ मैंने आपको कल भी समझाई थी कि डाटा की बारिश होनी है। जो डाटा पहले तो अमेरिका से आया, उसके बाद जो डाटा आना था वो कहाँ से आया? वो डाटा आया जो एजीआर का मामला था, जो वर्डिक्ट था वो भी आना था। इसके अलावा मैंने एक और बताया था कि यूके का आएगा पीएमआई डाटा, तो यूके का पीएमआई डाटा भी आना था। इस वजह से मार्केट काफ़ी ऊपर नीचे हुई। क्यों हुई? क्योंकि दो दिन का गैप भी है और ये भी सोचा जा रहा था कि अगर यूके का पीएमआई डाटा कम आया तो मार्केट गिर भी सकती है। तो वही हुआ। आपको मैं बता दूं कि मार्केट के क्लोज होने के बाद जो पीएमआई डाटा आया है यूके का, वो कम आया है। तो इससे पीएमआई क्या होता है, परचेजिंग पावर होती है आम जनता की, वो 57.7 आई है जो जो कि पहले 62 के आसपास थी। तो अगर वहाँ पे कम आई है तो इसका मतलब एक सिनेरियो बन जाता है कि ऑल ओवर वर्ल्ड में जो परचेसिंग पावर है वो लोगों की कम हुई है पेंडेमिक की वजह से। तो यही वजह है तो मार्केट डाउन ट्रेंड दिखा के क्लोज हुई है। ये देखिए, थोड़ा मैं 15 मिनट पे फिर वापस लेकर आता हूँ। ये देखिए मार्केट लास्ट में ये गिरावट आई है। एक्चुअली ये क्लोजिंग इसने 35034 ही दी है, 35027 के ऊपर, जो हमारा एक ब्रेकआउट लेवल है। टाइम काफ़ी हो चुका था इसलिए ब्रेकआउट ज़्यादा दिया नहीं, और टाइम का बहुत ज़्यादा मेजरमेंट होता है। अगर पौने तीन, तीन बजे के बाद कोई चीज़ का ब्रेकआउट लेवल क्रॉस हो रहा है तो कभी भी उसमें ज़्यादा ब्रेकआउट नहीं आता, फिर वहीं पर रुक जाती है मार्केट। तो यहाँ से हमें 80 पॉइंट तो मिले, अगर ये यही काम 10-11 बजे होता तो शायद हमें ऊपर पैंतीस चार सौ भी मिल जाता, पर ज़्यादा टाइम नहीं था तो हमें, तो इसलिए इसको हम ये बुलिश पैटर्न ही कहेंगे, इसका इसका हम बेरिश पैटर्न ही करेंगे। और क्योंकि बैंकों में क्यों खरीदारी आई ज़्यादा, क्योंकि जो एजीआर का मामला था उसमें ये कहा जा रहा है कि जो इनको माफ़ी थी एजीआर के भुगतान की, वो माफ़ी कबूल नहीं हुई है, नहीं मानी है कोर्ट ने, तो अब इन्हें पैसा देना पड़ेगा और इससे गवर्नमेंट का प्रॉफिट रहेगा इसमें और कंपनीज को नुकसान रहेगा। पर फिर भी आपने देखा होगा कि मार्केट ऊपर आई, क्यों? क्योंकि bank NIFTY ऊपर आई। bank NIFTY क्यों ऊपर आई? कि इससे बैंकों को ही फ़ायदा है, क्योंकि एक तरह से सब्सिडी टाइप था या बैंकों पे बोझ पड़ता, क्योंकि बैंकों से ही, बैंकों को ही इन्होंने वो पेमेंट करनी है तो बैंकों को वो पेमेंट ज़रूर मिलेगी अब। तो इस तरह से बैंकों में प्रॉफिट आया है। तो अब अगर ये 35027 के ऊपर BANK NIFTY कल को खुलती है तो आपने पैंतीस हज़ार की कॉल बाय करनी है, थ्री फाइव ट्रिपल ज़ीरो की। तो थ्री फाइव ट्रिपल ज़ीरो के की कॉल लेनी है और आपने जो स्टॉप लॉस रखना है वो काफ़ी दूर का रखना पड़ेगा, वो रखना पड़ेगा थ्री फोर सिक्स सेवन फाइव। और आपको एक चीज़ और बता दूं कि अगर थ्री फोर एट थ्री ज़ीरो तक भी कोई डिप आया, चौंतीस आठ सौ तीस से पैंतीस ज़ीरो सताईस के आसपास कोई डिप आया, तो आपने वहाँ पे बाय ही करना है, आपने सेलिंग नहीं करनी। चौंतीस आठ सौ तीस से पैंतीस जीरो सताईस तक कोई भी डिप आए आपने बाय करना है। पैंतीस जीरो सताईस से ऊपर भी मिले तब भी बाय करना है BANK NIFTY को। BANK NIFTY काफ़ी बुलिश है, इसने अच्छी can engulfing candle बनाई है और टेक्निकली मैंने समझा दिया कि कुछ कि ये का रीज़न है जिसकी वजह से BANK NIFTY बढ़ी है। तो नीचे जो स्टॉप लॉस है वो three four six seven five का रखना है और ऊपर के जो टारगेट हमें कल मिल सकते हैं मंडे को वो है three five one three seven, three five two four seven, three five three four one, पैंतीस चार सौ, पैंतीस चार सौ नब्बे और पैंतीस पाँच सौ अस्सी। Three double five eight two हमारा लास्ट टारगेट रहेगा। अब उसके आगे, अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हम आते हैं NIFTY की ओर। हाँ, एक चीज़ और रहेगी, इसमें पुट कहाँ लेनी है। अगर देखिए ये थ्री फोर सिक्स फोर थ्री टूट जाता है तो तब हमने पुट लेनी है, वो लेनी है चौंतीस छः सौ की। नीचे के टारगेट जो रहेंगे चौंतीस पाँच सौ नब्बे, चौंतीस पाँच सौ सताईस और चौंतीस चार सौ अट्ठावन के रहेंगे। तो ये नीचे के टारगेट रहेंगे। और आपको मैंने पहले भी समझाया हुआ है कि चौंतीस तीन सौ चालीस, चौंतीस दो सौ के आसपास अपने अपनी पुट में से निकल जाना है, क्योंकि चौंतीस एक सौ एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, यहाँ पे फिर तेज़ खरीदारी आएगी। पर अब चांस BANK NIFTY के कम से कम ऊपर जाने की है, नीचे जाने के बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहे। चौंतीस आठ सौ तीस तक ज़्यादा से ज़्यादा डिप लगाएगी BANK NIFTY और वहाँ पर एक अच्छी बाइंग ही आएगी। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हम आते हैं NIFTY की ओर। एफ आई देखिए, इन्होंने एफ आई डी आई सब ने बाय किया है और एफ आई ने सिर्फ कैश में मामूली सी वन सिक्सटी थ्री करोड़, वो कोई ख़ास बड़ी बात नहीं है। इंडेक्स बहुत अच्छा इन्होंने बाय किया, वो भी सिक्स सिक्स नाइन्टी सिक्स करोड़ में। तो इससे पता चलता है कि एफ आई पूरी तरह बुलिश है मार्केट में, स्टॉक्स में भी, इंडेक्स में भी, सब जगह बुलिश है। तो इसका मतलब वो इंडेक्स के स्टॉक्स में ज़्यादा बुलिश है। और India VIX double one point seven six, ये भी वॉलेटिलिटी कम है, बुल्स के फेवर में। पुट कॉल रेशियो काफ़ी कम है, जो मैंने बताया कि अब ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखती। और वन यहाँ पे देखिए सबसे ज़्यादा पुट राइटर कहीं ऐड हुआ है, वो है पंद्रह आठ सौ पर। मार्केट ये मान के चल रही है कि पंद्रह आठ सौ नहीं टूटेगा, उसके नीचे कहाँ सपोर्ट है, उसके नीचे कहीं सपोर्ट अगर नज़र आती है तो वो है पंद्रह सात सौ पर, और पंद्रह पाँच सौ पर भी है। पर सबसे ज़्यादा अगर पुट राइटर जो पंद्रह आठ सौ पर ऐड हुआ है और अगर कहीं और ऐड हुआ है पंद्रह आठ सौ के नीचे, तो वो हुआ है पंद्रह छः सौ पर। तो ये क्लियर कट है, पंद्रह छः सौ एक बड़ी रेंज है, बड़ी सपोर्ट है दूर की, पंद्रह आठ सौ नियर टर्म सपोर्ट रहेगी। ऊपर की ओर जो रेजिस्टेंस बन रहा है वो सिक्सटीन थाउजेंड पर बन रहा है, पंद्रह नौ सौ पर नहीं बन रहा है, अब सिक्सटीन थाउजेंड पर बन रहा है। मतलब सबसे ज़्यादा कॉल राइटर सोलह हज़ार पे मार्केट ये मान के चल रही है कि सोलह हज़ार तक आ, मार्केट उछाल सकती है, जंप मार सकती है। और ऊपर पंद्रह नौ सौ पर एक छोटा रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर पंद्रह नौ सौ टूट गया तो सोलह हज़ार हमें इस बार मिलने के चांस काफ़ी ज़्यादा हैं, ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि हमें सोलह हज़ार मिले। तो अब NIFTY NIFTY में चार्ट में देखिए, आज इसने डोजी कैंडल बनाई है, ना ऊपर ना नीचे, कुछ नहीं बनाया, और काफ़ी सेलिंग आई। ये भी मैंने आपको बता ही दिया है कि एक घबराहट थी कहीं यूके का कोई डाटा गलत ना आ जाए, ऐसे वर्ल्ड मार्केट गिर ना जाए। और आपको ये बता दें कि उसके बाद फिर भी मार्केट सुधरी। क्यों? वर्ल्ड मार्केट सारी पॉजिटिव है। उसका कारण क्या है कि बाहर जो डाउ के रिजल्ट आ रहे हैं उसके डाउ में कंपनीज के ज़्यादातर टेक्नोलॉजी सेक्टर के, आईटी सेक्टर के, वो बहुत अच्छे आ रहे हैं। उसका इम्पैक्ट ये पड़ रहा है कि ऑल ओवर वर्ल्ड में मार्केट सुधर रही है, काफ़ी पॉजिटिव मोड में है इस टाइम। तो इसलिए मार्केट के इधर भी NIFTY के ऊपर जाने के चांस है। पर हमने करना क्या है, देखिए 15843 तक कोई डिप आए हमने बाय करना है, पंद्रह आठ सौ की कॉल, पंद्रह आठ सौ पैंतीस का ही आपने स्टॉप लॉस लगाना है, बस सिर्फ आठ पॉइंट का। ऊपर पंद्रह आठ सौ सत्तर, one five eight seven zero पे अपना प्रॉफिट बुक कर लेना है। सेम जैसे मैंने कल बताया वैसे ही होगा अब ये सारा कुछ फिर दोबारा से। और जैसे ही one five double eight zero के ऊपर आए फिर से आपने NIFTY को बाय करना है पंद्रह आठ सौ को, पंद्रह नौ सौ, पंद्रह नौ सौ सोलह, ये ऊपर के टारगेट हमें पंद्रह नौ सौ चौंसठ तक मिल सकते हैं, वन फाइव नाइन सिक्स फोर, जो कि हमारा एक फाइनल टारगेट रहेगा, क्योंकि पंद्रह नौ सौ तिरासी नहीं मिलेगा मुझे लगता है। क्यों नहीं मिलेगा अभी मंडे को? क्योंकि सोलह हज़ार पे काफ़ी बड़ी कॉल रेटिंग हो रही है, तो वो सोलह हज़ार का कॉल राइटर इसे रोकेगा। तो उसके बाद अगर पंद्रह नौ सौ तिरासी को क्रॉस किया, अभी तक तो किया ही नहीं NIFTY ने, ऑल टाइम हाई होगा वो पंद्रह नौ सौ तिरासी, फिर सोलह हज़ार हमें ज़रूर मिलेगा। तो अभी नीचे की ओर हमने ऐसे 15843 तक की कोई डिप पे बाय करना है। और हाँ, अगर मार्केट पंद्रह आठ सौ पैंतीस तोड़ दिया तो आपने फिर बाय करना है वही पंद्रह सात सौ बाईस के पास। और हमने क्या करना है, अगर मान लीजिए इसने पंद्रह आठ सौ पैंतीस तोड़ दिया तो आप पुट लीजिए पंद्रह आठ सौ की, स्टॉप लॉस 15843 का रखना है, और नीचे की ओर पंद्रह आठ सौ, पंद्रह सात सौ नब्बे, पंद्रह सात सौ सत्तर और पंद्रह सात सौ पचास और पंद्रह सात सौ पैंतीस और पंद्रह सात सौ बाईस तक के रहेंगे। पंद्रह सात सौ बाईस जैसे आया फिर से वहाँ से बाइंग आएगी। तो उम्मीद है आपको कुछ समझ आ गया होगा सब कुछ। अगर कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर दीजिए। और इसके अलावा अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, तीनों स्टॉक्स NIFTY, BANK NIFTY का कंप्लीट ट्रेड सेटअप अगर आपको हमारा पसंद आया तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।